नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Nishantज्ञान चैनल पे। मैं नितिन उपाध्याय आपका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोगों के सामने जो वीडियो सीरीज मेरी चल रही है भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण क्वेश्चन के लिए, आज नेक्स्ट वीडियो आपके सामने जाएगा। भारतीय संविधान के यही सब क्वेश्चन जो है भर्ती परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, तो बाहर से क्वेश्चन नहीं आते हैं, यही सब क्वेश्चन जो है परीक्षाओं में भी पूछे जाते हैं। और इसी तरीके से इसी तरीके का क्वेश्चन आंसर सीरीज पाने के लिए, क्वेश्चन आंसर पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, दूसरों तक पहुंचाने के लिए इसे शेयर कर सकते हैं और शेयर करिएगा भी, क्योंकि जब तक दूसरे लोग इससे लाभान्वित नहीं होंगे तब तक हमारा उद्देश्य पूरा नहीं होगा। ठीक है, हमारा उद्देश्य है कि लोग, हम जो कर रहे हैं उससे लोग लाभान्वित हों और उससे जो है उन्हें सफलता मिले कुछ अलग करने के लिए, प्रेरित भी हों कुछ अलग करने के लिए, उन्हें पता चले किस तरीके के क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो इसी तरीके से कुछ क्वेश्चन सीरीज, कुछ क्वेश्चन मैं एकत्रित किया हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके सामने आज फिर जा रहा है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, लोकसभा की अवधि पाँच से छः वर्ष कब किया गया था? <coughs> देखिए, सॉरी, ऑप्शन नंबर ए है बावनवें संविधान संशोधन, बी है चालीसवें संविधान संशोधन, सी है चौवालीसवें संविधान संशोधन, डी है बयालीसवें संविधान संशोधन। तो देखिए, लोकसभा की अवधि प्रारंभ में तो पाँच वर्ष थी, लेकिन बीच में एक बार छः वर्ष कर दिया गया था। देखिए <clears throat> उस समय क्या था, उस समय जैसे कि देखिए 1975 में राष्ट्रीय आपातकाल लगता है। ठीक है, उस समय जो है भारत की प्रधानमंत्री कौन थी, तो श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी। ठीक है, तो बयालीसवां संविधान संशोधन जब होता है, बयालीसवां संविधान संशोधन कब होता है, 1976 में होता है। कब होता है? 1976 में होता है बयालीसवां संविधान संशोधन। बयालीसवां संविधान संशोधन जब 1976 में होता है तो उस समय जो है लोकसभा की अवधि को पाँच वर्ष से छः वर्ष कर दिया जाता है। ठीक है, लेकिन पुनः चौवालीसवें संविधान संशोधन, चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा पुनः जो है छः वर्ष से घटा करके पाँच वर्ष कर दिया जाता है। ठीक है, एक बार तो बढ़ाया जाता है, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा लोकसभा की अवधि को बढ़ा दिया जाता है। कितना कर दिया जाता है? तो पाँच से छः कर दिया जाता है। लेकिन दो साल बाद ही चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा छः वर्ष से पुनः पाँच वर्ष कर दिया जाता है, जो आज तक चल रहा है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? <clears throat> तो देखिए, जो लोकसभा अध्यक्ष होते हैं वो अपना त्यागपत्र जो है लोकसभा उपाध्यक्ष को देते हैं। किसे देते हैं? लोकसभा उपाध्यक्ष को देते हैं। राष्ट्रपति महोदय किसे त्यागपत्र देते हैं? तो राष्ट्रपति महोदय जो है उपराष्ट्रपति को त्यागपत्र देते हैं। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को, लोकसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष को, उपाध्यक्ष अध्यक्ष को देते हैं, ठीक है। प्रधानमंत्री किसे त्यागपत्र देते हैं? प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को त्यागपत्र देते हैं। मुख्य न्यायाधीश किसे त्यागपत्र देते हैं? तो राष्ट्रपति महोदय को देते हैं, ठीक है। इतना जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है आगे मैं बता रहा हूँ, उसे आप नोट कर लीजिएगा, अगर एक बार सुन लेंगे तब भी आपको याद हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष किस वर्ष आम बजट और रेल बजट को अंतिम बार अलग-अलग किया गया था? तो देखिए <clears throat> वर्ष 2016, वर्ष 2016 में, वर्ष 2016 का जब बजट आया था तो उस समय क्या था? उस समय जो है रेल बजट और आम बजट को अलग-अलग पेश किया जाता था 2016 तक। लेकिन 2016 के बाद क्या हुआ कि रेल बजट और आम बजट को एक कर दिया गया, ठीक है। अब रेल बजट नहीं आता है, रेल बजट और आम बजट को एक ही बजट में पेश कर दिया जाता है। लेकिन 2016 तक क्या था? 2016 तक था रेल बजट और आम बजट को अलग-अलग घोषित किया जाता था। तो जो क्वेश्चन है किस वर्ष आम बजट और रेल बजट को अंतिम बार अलग-अलग पेश किया गया, तो वह वर्ष था 2016। लेकिन 2017 से पुनः रेल बजट और आम बजट को एक कर दिया गया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो स्वतंत्र भारत का जो पहला बजट पेश किए थे, ऑप्शन नंबर ए है Shri N V Gadgil, Jawaharlal Nehru, R K Shanmukham Chetty, doctor John Mathai. तो इसका जो राइट आंसर है वो है आर के षणमुखम चेट्टी, ठीक है। जो डॉक्टर जॉन मथाई लिखा गया है ये स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री थे, स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री थे। लेकिन जो बजट पेश किया गया था स्वतंत्र भारत का पहला, वो आर के षणमुखम चेट्टी के द्वारा पेश किया गया था, ठीक है। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? संविधान सभा द्वारा राष्ट्रगान को कब अपनाया गया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है 22 जनवरी 1947, दूसरा ऑप्शन है 26 जनवरी 1950, तीसरा ऑप्शन है 25 जनवरी 1950, चौथा ऑप्शन है 24 जनवरी 1950। तो जो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है <clears throat> 24 जनवरी 1950। क्या है? 24 जनवरी उन्नीस सौ पचास। अब देखिए राष्ट्रगान के बारे में मैं कुछ बात बता दे रहा हूँ कि राष्ट्रगान के रचयिता कौन थे। तो राष्ट्रगान के रचयिता थे रविंद्रनाथ टैगोर जी। कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर जी। जो राष्ट्रगान है मूल रूप से बांग्ला में रचित था, ठीक है, लेकिन संविधान सभा के द्वारा 24 जनवरी, कब? 24 जनवरी 1950 ईस्वी को इसका हिंदी रूपांतरण जो था उसे जो है राष्ट्रगान के रूप में अंगीकार किया गया। पूरे राष्ट्रगान में पाँच अंतरे हैं। कितने अंतरे हैं? पाँच अंतरे, ठीक है। और इसके गाने का कुल समय जो है बावन सेकंड निर्धारित है। कितना सेकंड है? गाने का समय पूछा जाता है तो गाने का समय जो है बावन सेकंड निर्धारित किया गया है, ठीक है। अगर पूछा जाए कि प्रथम और अंतिम पंक्तियाँ जो विशेष रूप से हैं उसे गाने में कितना समय लगता है, तो उसे गाने में जो है बीस सेकंड का समय लगता है, ठीक है। और अगर पूछा जाए कि यह गीत सर्वप्रथम कहाँ गाया गया, यह गीत जो है सर्वप्रथम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में, और किस अधिवेशन में? कलकत्ता अधिवेशन में 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था, ठीक है। यह गान जो है जनवरी 1912 में, यह जो राष्ट्रीय गीत है जनवरी 1912 में, जनवरी 1912 में तत्वबोधनी, कौन सी पत्रिका थी? तत्वबोधनी नामक पत्रिका में भारत भाग्य विधाता नामक शीर्षक से प्रकाशित हुई थी, ठीक है। अगर पूछा जाए गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी का एक गीत और है जिसे कहते हैं अमार सोनार बांग्ला, उसे जो है पश्चिम बंगाल की राष्ट्रभाषा, पश्चिम बंगाल बोल रहे हैं, गलती है, बांग्लादेश की वो राष्ट्रगान घोषित किया गया है। रविंद्रनाथ टैगोर जी का जो गीत है, एक है राष्ट्रगान जो हम लोग गाते हैं, और दूसरा है अमार सोनार बांग्ला, जिसे जो है बांग्लादेश वाले अपना राष्ट्रगान घोषित किए हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से यही सब महत्वपूर्ण फैक्ट थे जो राष्ट्रगान के बारे में जानना आपको आवश्यक था। अगर पूछा जाए कि राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया, 24 जनवरी 1950 ईस्वी को, ठीक है। अगले क्वेश्चन की आज चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई में अनुपात कितना है? <clears throat> तो राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई में जो अनुपात है, देखिए राष्ट्रीय ध्वज का आकार किस तरीके का होता है, तो राष्ट्रीय ध्वज का आकार इस तरीके से होता है, ठीक है, आयताकार के रूप में होता है। तो जायज़ सी बात है कि जो लंबाई होगी वो बड़ी होगी, जो चौड़ाई होगी वो छोटी होगी। तो जो लंबाई चौड़ाई का अनुपात है वो है तीन अनुपाते दो। कितना है? तीन अनुपाते दो। देखिए राष्ट्रीय ध्वज के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो आपको जानना आवश्यक है। आवश्यक ये है कि राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई तो आपने जान लिया, लेकिन अगर पूछा जाए कि राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था, तो अपनाया गया था 22 जुलाई, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को संविधान सभा द्वारा इसे अपनाया गया था, ठीक है। तो और एक फैक्ट है कि राष्ट्रीय ध्वज के बीच में एक अशोक चक्र है। क्या है? अशोक चक्र है, जिसे कहाँ से लिया गया है? तो इसे जो है सारनाथ स्थित सिंह शीर्ष स्तंभ से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? सारनाथ स्थापित सिंह शीर्ष स्तंभ से लिया गया है, ठीक है। तो जो चक्र है उसमें कितनी तीलियाँ हैं यह भी पूछा जा सकता है। जो जो चक्र है उसमें कितनी तीलियाँ हैं? तो उसमें जो है चौबीस तीलियाँ हैं। और एक एक फैक्ट मैं और बता दूँ, 26 जनवरी 2002 ईस्वी को एक ध्वज संहिता आती है जिसे कहते हैं भारतीय ध्वज संहिता। इसके इसके बाद जब भारतीय ध्वज संहिता बन जाती है, नियम बन जाती है, तो उसके बाद से एक आम नागरिक को भी अधिकार दिया जाता है कि वह अपनी निजी संस्थाओं पे, शिक्षण संस्थाओं पे समान तरीके से किसी भी दिन, साल के किसी भी दिन ध्वजारोहण कर सकता है, ठीक है। इससे पहले जो है साल के किसी भी दिन ध्वजारोहण करने का अधिकार नहीं था किसी को, और आम नागरिक को जो है राष्ट्रीय ध्वज फहराने का भी अधिकार नहीं था। 26 जनवरी 2002 को भारतीय ध्वज संहिता जब आई तो उसके बाद जो है आम नागरिक को यह अधिकार मिला। उम्मीद करते हैं इतना फैक्ट्स बहुत है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है दोस्तों उनतीस अगस्त को। कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। और यह जो है मेजर ध्यानचंद, मेजर ध्यानचंद जिसे हॉकी के जादूगर के नाम से जाना जाता है, उनके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है, ठीक है। और हॉकी जो है भारत का राष्ट्रीय खेल भी है। हॉकी क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल है। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रगीत गाने का समय सीमा कितनी है? देखिए, राष्ट्रगान तो सब जानते हैं कि बावन सेकंड में गाया जाता है, लेकिन राष्ट्रगीत गाने का समय सीमा क्या है, तो इसे भी आपको याद रखना चाहिए। राष्ट्रगीत गाने की समय सीमा जो है एक मिनट पाँच सेकंड है। कितनी है? एक मिनट पाँच सेकंड है, ठीक है। राष्ट्रगीत के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट है, राष्ट्रगीत के लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है। अगर पूछा जाए कि राष्ट्रीय गीत कहाँ से लिया गया, तो आनंद मठ से लिया गया। और संविधान सभा द्वारा इसे कब अपनाया गया, आप देखिए मैं बोल रहा हूँ, आप लोग नोट करते जाइएगा। संविधान सभा द्वारा इसे 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया है, ठीक है। और अगर पूछा जाए कि इसे सर्वप्रथम कब गाया गया, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में पहला राजनीतिक अवसर था जब इसे गाया गया था। गीत के गाने की अवधि मैं आपको बता चुका हूँ, एक मिनट पाँच सेकंड था। लगभग इतने ही क्वेश्चन जो है परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं राष्ट्रगीत के नाम से, ठीक है। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए, जो प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी। अगर पूछा जाए डॉक्टर बी आर अंबेडकर कौन थे संविधान सभा में, तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद क्या थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष थे। ठीक है, अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? भारतीय मुद्रा का प्रतीक। ये जो भारतीय मुद्रा का प्रतीक रुपया है, इस रुपए को किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? तो जो इसका राइट आंसर है वो है उदय कुमार। उदय कुमार के द्वारा इसे जो है डिजाइन किया गया था। अब उदय कुमार के बारे में कुछ जानकारी मैं देता हूँ। उदय कुमार कौन थे? उदय कुमार जो है मुंबई आईआईटी में पढ़ने वाले पोस्ट ग्रेजुएट डिजाइनर छात्र थे, जिन्होंने रुपया का प्रतीक चिन्ह हमें दिया। और यह कब दिया? तो यह दिए थे पंद्रह जुलाई, पंद्रह जुलाई दो हज़ार दस को। कब दिए थे? पंद्रह जुलाई 2010 ईस्वी को यह रुपया का प्रतीक जो है उदय कुमार मुंबई आईआईटी के पोस्ट ग्रेजुएट डिजाइनर के द्वारा हमें मिला है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ भारतीय मुद्रा का प्रतीक चिन्ह के बारे में जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे आपको पता चल गया होगा। उदय कुमार के द्वारा दिया गया, 15 जुलाई 2010 को दिया गया और मुंबई आईआईटी के पोस्ट ग्रेजुएट डिजाइनर छात्र थे। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत देश के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है हमें, हमारे हिसाब से। तो भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत देश के प्रथम सिख प्रधानमंत्री थे। 2004 से लेकर के 2014 तक भारत देश के प्रधानमंत्री पद पर रहे। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंध रखते हैं, कांग्रेस पार्टी से। डोगरी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? तो डोगरी भाषा जो है ऑप्शन नंबर ए है केरल में, बी है तमिलनाडु में, सी है उड़ीसा में, डी है जम्मू कश्मीर में। तो डोगरी भाषा जो है जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। कहाँ बोली जाती है? जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। तो देखिए जम्मू कश्मीर के बारे में मैं आपको बता दूँ, जम्मू कश्मीर में धारा 370 चलता था अभी तक। धारा 370 क्या था? एक विशेष राज्य का दर्जा देता था जम्मू कश्मीर को भारत से, भारत के एक विशेष राज्य का दर्जा देता था जम्मू कश्मीर को, जो हटा दिया गया। और कब हटाया गया? तो 5 अगस्त, कब हटाया गया? 5 अगस्त 2019 ईस्वी को जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटा दिया गया। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है, इस वजह से मैंने बता दिया। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है। ये भी क्वेश्चन कई विशेष एग्जाम में पूछा गया है कि राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है। इसका क्वेश्चन ये, ये किसने कहा है? तो यह कहा है उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल, और पूछा जाए तो भारत देश की प्रथम महिला राज्यपाल भी थी सरोजिनी नायडू जी ने। सरोजिनी नायडू जी ने कहा था कि राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रथम लोकसभा में, प्रथम लोकसभा जब चुनाव हुआ तो उस समय उम्मीदवारों की संख्या कितनी थी? तो आप जानिए प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुआ? तो उन्नीस सौ बावन में प्रथम लोकसभा चुनाव हुआ। कब हुआ? उन्नीस में। तो उस समय जो है पहले चुनाव में लोकसभा में उम्मीदवारों की संख्या जो थी वो थी ऑप्शन नंबर डी सही है, अट्ठारह कितनी थी? अट्ठारह थी। प्रथम लोकसभा में उम्मीदवारों की संख्या जो है अट्ठारह थी। अगर पूछा जाए प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुआ तो उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ। अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा में महिला सदस्य कितनी थी? तो ऑप्शन नंबर ए है सात, इसी तरीके के ऑप्शन दिए गए हैं। इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स वो है दो। संविधान सभा में दो महिला सदस्य थी, एक थी श्रीमती सरोजिनी नायडू जी, एक थी हंसा मेहता जी, यही दो सदस्य थी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति पर किस अनुच्छेद के तहत महाभियोग चलाया जाता है? तो यही एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई एग्जामों में पूछा गया है कि राष्ट्रपति पर किस अनुच्छेद के तहत महाभियोग चलाया जाता है, तो अनुच्छेद इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है। ठीक है, तो यही जो है 20 क्वेश्चन आपके सामने थे। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट तो मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट थे और परीक्षाओं में पूछे भी गए थे। आप देखिएगा किस तरीके से आप इसे लेते हैं, आपके आपके हित में है कि आप किस तरीके से इसे लेते हैं, कैसे पढ़ते हैं, कैसे पढ़ाई करते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन आंसर जो है चैनल पर आते रहेंगे लगातार। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा लेंगे तो आपके वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा, कौन सा वीडियो कब आ रहा है तब आपको पता चलता रहेगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।